Now we will learn about ledger, meaning of ledger. Hindi में ledger को खाता बही कहते हैं। खाता बही पुस्तपालन की एक प्रमुख पुस्तक है जिसमें समस्त व्यापारिक लेन देनों को, जितने भी आपके ट्रांजैक्शन हैं उनको सही तरीके से सही खातों में लिखने से है। खाता बही में प्रत्येक खाते के दो भाग हैं, एक डेबिट भाग है और दूसरा क्रेडिट भाग है। इस बही में सभी प्रकार के खाते लिखे जाते हैं, चाहे वो पर्सनल अकाउंट्स हो, रियल हो या फिर नॉमिनल हो, मीन्स व्यक्तिगत, वास्तविक या अवास्तविक खाते, जिनको देखकर किसी भी खाते के संबंध में किसी समय कोई भी जानकारी प्राप्त की जा सके। After knowing the meaning of ledger, what comes is the definition of ledger. There must be a particular uh, writer who has written a definition for it. So the definition by J R Batliboi is, खाता बही वह पुस्तक है जिसमें सभी व्यापारिक लेन देन उचित रूप से संबंधित खातों के अंतर्गत श्रेणी विभाजन करके उतारे जाते हैं। हम कोई भी काम करते हैं तो उसकी कोई ना कोई आवश्यकता, उपयोगिता तो होती ही है। इसी तरीके से ledger की भी कुछ नेसेसिटी और यूजफुलनेस है। So in this first we have व्यापार की स्थिति का वास्तविक ज्ञान। अगर हम अपने ऑर्गेनाइजेशन में ledger रखते हैं तो उससे हमें अपनी अपने व्यवसाय की लाभ हानि मीन्स प्रॉफिट लॉस, उनके डेटर्स, क्रेडिटर्स सही टाइम से हमें सही चीज़ का पूर्ण तरीके से पता लग जाए। नेक्स्ट we have आर्थिक स्थिति का ज्ञान। खाता बही के शेषों से आर्थिक चिट्ठा तैयार करके व्यापार की आर्थिक स्थिति का ज्ञान बहुत इजीली किया जा सकता है। शुद्धता की जांच, खातों के शेषों शेषों से तलपट बनाकर खातों की शुद्धता संबंधी जांच सरलतापूर्वक की जा सकती है। वैधानिक प्रमाण, व्यापारिक विवाद उत्पन्न होने की स्थिति में खाता बही को वैधानिक प्रमाण के रूप में न्यायालय में प्रस्तुत कर सकते हैं। If you had any if you face any problem in your organization, अगर कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन, कोई बंदा अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन चला रहा है और उसमें उसमें कोई उसको लीगल प्रॉब्लम्स आती हैं तो वो अपना ledger, अपनी बुक्स किसी भी कोर्ट में दिखाकर ईजिली एक वैधानिक प्रमाण कोर्ट से प्राप्त कर सकता है। नेक्स्ट, समय व श्रम की बचत। किसी एक खाते से संबंधित सभी व्यवहार एक ही जगह लिखे होने के कारण जानकारी सरलता एवं शीघ्रता से मिल जाती है, जिससे समय और श्रम दोनों की बचत होती है। Now in front of us we have the format of ledger.
As you see, first we have date, then particular, then J F, then amount debit, then again date, again particular, again J F and amount for credit. This whole side till amount debit is for debit and this whole side is for credit. Again date, इस खाने में प्रत्येक लेन देन की डेट लिखी जाती है। नेक्स्ट पर्टिकुलर, इस खाने में प्रत्येक लेन देन से संबंधित विवरण लिखा जाता है। Next J F, that is journal folio, इस खाने में जनरल के उस पृष्ठ की संख्या लिखी जाती है जिस पृष्ठ पर उससे संबंधित लेखा किया गया है। इसे छोटे में जे एफ भी बोलते हैं। Next we have again same date, उसके बाद फिर से particular, then again journal folio, then amount. यह खाना प्रत्येक लेन देन की धनराशि लिखने के लिए होता है। Ledger को और अच्छी तरीके से समझने के लिए let's take an example. Here we have goods purchased from Mohan for rupees two hundred on first April two thousand six. Means first April two thousand six को मोहन से दो सौ रुपये का माल खरीदा। इसकी जो जनरल बनेगी, जो Journal entry बनेगी वो होगी purchase account debit by two hundred rupees to Mohan. और जनरेशन में लास्ट में लिखेंगे वो लिखेंगे being good purchased from Mohan. After creating this journal entry, ये Journal entry बनने के बाद इसका जो Ledger बनेगा वो दो दो अकाउंट्स पे इफेक्ट डालेगा। एक होगा परचेज account और एक होगा मोहन account. सो, जो एंट्री हमने Ledger में की है उसमें पहले सबसे पहले हमने बनाया है परचेज account, जिसमें कि अगेन पूरा फॉर्मेट Ledger का वही है, date, particular, J F, amount, date, particular, J F and then amount. इसमें हम इस Ledger की जनरल के एंट्री से की गई एंट्री से हम Ledger में एंट्री करेंगे। फर्स्ट अप्रैल को हमारी ट्रांजैक्शन हुई परचेज account में, जिस account जिस account का हम नाम दे रहे हैं उस account का नाम उस पर्टिकुलर Ledger में नहीं आ सकता। अगर हम परचेज account बना रहे हैं तो उसमें हम लिखेंगे टू मोहन। हमने यहाँ पर लिखा to Mohan by two hundred rupees. ये account हम ऐसे ही छोड़ देंगे, इसको ऐसे ही बंद कर देंगे। Next we have created Mohan's account.
Again in Mohan's account we have written, we can't write Mohan's account in um, we can't write Mohan name again in the Mohan account, so we will write purchase account. So by purchase account by rupees two hundred and इस इस account को भी हम इसी तरीके से बंद कर देंगे। सो, एक Ledger तैयार करने से पहले आपको पहले उस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन की एक एंट्री बनानी होगी जिसे हम Journal entry कहते हैं, जिसमें कि हमने ये purchase account debit to Mohan बनाई है। फिर उसके अकॉर्डिंग हम Ledger बनाते हैं, जिसमें कि अगर आपकी एक से ज़्यादा ट्रांजैक्शन होती हैं तो उसके अकॉर्डिंग हम अपनी जर्नल एंट्रीज बनाते चल जाते हैं और फिर हर एक पर्टिकुलर एंट्री की एक Ledger बनता है। जैसे इसमें दो एंट्री हुई है परचेज account, तो we have created entry in ledger purchase account. फिर हमारा बना है मोहन का, तो हमने फिर बनाया है मोहन account.